नमस्कार दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने J C R T class six English का पहला unit the emperor and nightingale के बारे में डिस्कस किए थे। तो आज हम लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा हम लोग ऑथर के बारे में जान लेते हैं। ऑथर वो होते हैं जो स्टोरी को लिखते हैं। तो चलिए इस स्टोरी के ऑथर के बारे में थोड़ा सा जानते हैं। This beautiful story was written by Hans Christian Andersen who was born in Denmark on April two eighteen hundred five. ये जो स्टोरी है वो हैंस क्रिश्चियन एंडरसन के द्वारा लिखा गया है, जिनका जन्म डेनमार्क में हुआ था अब दो अप्रैल 1805 में। His stories are loved by children all over the world. इनका जो स्टोरी है वो पूरी दुनिया में बच्चों के द्वारा बहुत ही पसंद किया जाता है। The emperor's new clothes and Thumbelina are two of the best fairy tales written by him. The emperor's new clothes और थम्बलीना भी इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। अब हम लोग इस इस स्टोरी में आए हुए थोड़ा सा डिफिकल्ट वर्ड के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Emperor, emperor का मतलब राजा होता है। The supreme ruler of an empire और किंगडम। मैजेस्टिक, मैजेस्टिक का मतलब होता है ग्रैंड, वेरी बिग, शानदार, आलीशान। Far and wide, far and wide का मतलब होता है ओवर ग्रेट एरियाज और डिस्टेंसेस एवरीवेयर, मतलब कि दूर दूर तक। फैंसी, फैंसी का मतलब होता है डेकोरेटिव, सजावटी। ज्वेल्स, ज्वेल्स का मतलब होता है प्रीसियस स्टोन्स, जैसे कि डायमंड। हील्ड, हील्ड का मतलब होता है ठीक होना। हील्ड, हील्ड या क्योर्ड मतलब होता है ठीक होना। वॉन्ड अप, वॉन्ड अप का मतलब होता है turn the key to start the toy. जो हम लोग बचपन में मेले में जो छोटा छोटा खिलौना खरीदते थे, उसका बस एक की प्रेस करते थे और वो है सो कभी गाना गाने लगता था, कभी चलने लगता था। तो इसी चीज़ को हम लोग वॉन्ड अप बोलते हैं। रिपेयर, रिपेयर का मतलब होता है ठीक करना, इसको मेंड भी बोलते हैं। जैसे कि a cobbler mends our shoes, मतलब एक जो मोची होता है, कॉबलर का मतलब होता है मोची, जो हम लोग का शूज़ को रिपेयर करते हैं। नेक्स्ट सिक, सिक का मतलब होता है बीमार या इल। अब हम लोग इस चैप्टर का क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं। ये बहुत ही ईजी है। जो स्टोरी नहीं पढ़े हैं वो पहले पीछे वाला वीडियो जाके देखिए, उसके बाद क्वेश्चन एंड आंसर में आइए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Choose the correct option. First question, the Chinese emperor lived in a majestic palace. Second, यहाँ पे ये क्वेश्चन बोल रहा है कि जो चाइनीज एम्पायर है वो कहाँ रहते थे, तो वो एक मैजेस्टिक पैलेस में रहते थे। Behind the palace there was a, उस पैलेस के पीछे क्या था, तो हम लोग ने पढ़ा है स्टोरी, उस पैलेस के पीछे एक बहुत ही बड़ा ह्यूज फॉरेस्ट था। The nightingale sang very, nightingale बहुत ही स्वीटली गाती है nightingale बुलबुल। अब आगे देखते हैं, थोड़ा सा long question and answer. Long question and answer में है how did the emperor come to know about the nightingale. यहाँ पे ये क्वेश्चन बोल रहा है कि जो emperor है, जो राजा हैं, राजा थे, वो nightingale के बारे में कैसे जाने। तो इसका आंसर है the emperor read book to know about the nightingale. जो emperor है वो किताब, किताब पढ़ने से उनको पता चला nightingale के बारे में कि nightingale भी इतना अच्छा गा सकती है, लाइक अ कक्कू। चलिए आगे स्टार्ट करते हैं second question. What was the gift sent to him by the king of Japan. यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि किंग ऑफ जापान के द्वारा, जापान के राजा के द्वारा कौन सा क्या गिफ्ट भेजा गया था। तो इसका आंसर है अ ब्यूटीफुल टॉय। हम लोग को पता है, हम लोग स्टोरी अच्छे से पढ़े हैं। तो a beautiful, a beautiful toy nightingale made of gold and covered with jewels was sent to the Chinese emperor by king of Japan. तो ये जो ब्यूटीफुल टॉय nightingale जो था वो जो गोल्ड से बना हुआ था और ज्वेल से कवर था, वो है सो एक वो चाइनीज emperor मतलब emperor को जापान के राजा के द्वारा भेजा गया था। अब आगे थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। Why did the real nightingale fly back to the forest. ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्यों जो रियल nightingale था, जो रियल की बुलबुल थी, वो फॉरेस्ट में वापस चली गई उड़ के। तो इसका आंसर है the real nightingale flew back to the forest. जो रियल nightingale, जो रियल की जो बुलबुल थी वो वापस फॉरेस्ट में चली गई because the emperor listened to the toy bird song. क्योंकि जो emperor था वो जो खिलौना जो था, खिलौना वाला जो nightingale था, खिलौना वाला बुलबुल था, उसका गाना सुनता था, इसलिए जो nightingale, जो बुलबुल थी, रियल की बुलबुल थी, वो वापस से चली गई जंगल में। आगे देखते हैं next question. What did the nightingale do when the, when he heard that the emperor was sick. यहाँ पे ये क्वेश्चन बोल रहा है कि what did the nightingale do. Nightingale क्या करती है जब वो सुनती है कि emperor जो है वो बीमार है, सिक है। तो इसका आंसर है the nightingale flew to his window to sing. जो nightingale है वो उसको उड़ के उसकी राजा के emperor के विंडो के पास जाके बैठ जाती है टू सिंग, गाने के लिए। When he heard that the emperor was sick, वो गाने के लिए वहाँ पे उसके emperor के खिड़की के पास चली जाती है जब वो सुनती है कि emperor जो है, जो राजा जो है वो सिक है, बीमार है। आगे देखते हैं next question.
Why did not the nightingale come back to the palace to stay? Question ये बोल रहा है कि क्यों nightingale है वो पैलेस में रुकना नहीं चाहती, दोबारा से रुकना नहीं चाहती। तो इसका आंसर है the nightingale did not come to the palace to stay because he liked his freedom. Nightingale है वो पैलेस में दोबारा नहीं रुकना चाहती क्योंकि उसको अपना आज़ादी पसंद है, वो खुले आसमान में उड़ना चाहती है। Next and last long question देख लेते हैं। What did the nightingale promise to the emperor? जो nightingale है वो emperor से क्या प्रॉमिस करती है? तो इसका आंसर है the nightingale promised to the empire, sorry यहाँ पे emperor होगा, the nightingale promise to the emperor to come to the window every night to sing. जब राजा बोलता है उसको अपने पैलेस में वापस से रुकने के लिए तो वो नहीं रुकती है और बुलबुल बोलती है कि मैं अपना आज़ादी पसंद करती हूँ, मैं खुले आसमान में उड़ना चाहती हूँ। तो यहाँ पे वो यही प्रॉमिस करती है फिर से कि लेकिन मैं उड़ना तो चाहती हूँ लेकिन मैं रोज़ आपको गाना सुनाऊंगी। यहाँ पे to the empire to come back to windows every night to sing. अब हम लोग आगे देखते हैं। I hope ये सारा लॉन्ग क्वेश्चन एंड आंसर समझ में आया होगा आपको। आगे देखते हैं। Match the words with their meanings. यहाँ पे ये वर्ड्स दिए हुए हैं और इसके मीनिंग भी दिए हुए हैं। सही वर्ड का सही मीनिंग को हम लोग को मैच करवाना है। चलिए देखते हैं। पैलेस, पैलेस का मतलब क्या होता है? एक जगह, the house of king, इसका वन का बी होगा। फॉरेस्ट, फॉरेस्ट का क्या होगा? तो ये D number, land covered with plants and tree, एक वो जगह जो कवर रहता है पेड़ पौधा से। रिपेयर, रिपेयर का मतलब, रिपेयर का मतलब होता है उसको दोबारा से ठीक करना। तो इसका हो गया A, to restore to a good condition. अब हम लोग मैसेंजर, मैसेंजर होता है, मैसेंजर का ये होगा, फोर का ई होगा, someone who delivers a message. Messenger वो होता है जो मैसेज को डिलीवर करता है, मैसेज को देता है। केज, फाइव को हो जाएगा सी, स्ट्रक्चर ऑफ बार्स और वायर्स फॉर कीपिंग बर्ड्स। ये एक ता वायर का एक स्ट्रक्चर होता है जिसमें हम लोग बर्ड्स को रखने के लिए वो बनाते हैं। अब आगे देख लेते हैं।
Match the adjectives in column A with the noun in column B to form a pair of words. One has been done for you. जैसे यहाँ पे मेजेस्टिक है तो ये एक पैलेस, ह्यूज, हम लोग स्टोरी में क्या पढ़े थे, ह्यूज क्या था, तो फॉरेस्ट था। रियल, रियल का क्या थी, nightingale थी। और स्वीट, स्वीट क्या था, सॉन्ग था स्वीट। और फैंसी क्या था, केक, फैंसी केज था। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिए और इसी तरह हम लोग और भी चैप्टर डिस्कस करेंगे। Thanks for watching.